हेलो दोस्तों, यहाँ पे एक न्यू एप्लीकेशन आ चुकी है, काफ़ी बेहतरीन एप्लीकेशन है simple VPN application. Simple VPN application को कैसे यूज करना है दोस्तों, काफ़ी आसान एप्लीकेशन है। दोस्तों इस एप्लीकेशन को पहले डाउनलोड कर लीजिए, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी इस एप्लीकेशन की। दोस्तों क्या फ़ायदे हैं इस एप्लीकेशन को यूज करने से, ये भी आपको बताते हैं। और दोस्तों यहाँ न्यू एप्लीकेशन में, इस एप्लीकेशन में क्या-क्या न्यू फ्यूचर हैं जि, जिसके थ्रू आपको कई फ़ायदे भी मिलने वाले हैं। एंड दोस्तों इस एप्लीकेशन की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाती है। अबाउट दिस ऐप में इस एप्लीकेशन की कुछ सिक्योरिटी के बारे में जानकारी मिल जाएगी, चेकआउट भी कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को कर लीजिएगा subscribe and bell icon on कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, जब भी मैं वीडियो बनाऊँ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलेगी। Simple Vpn एप्लीकेशन को ओपन कर लेना अपने फ़ोन के अंदर। जैसे ही दोस्तों ओपन करोगे कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगी। दोस्तों कुछ सेकंड का वेट कर लेना, कुछ सेकंड के बाद आपको इस एप्लीकेशन का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों कुछ इस प्रकार से Simple Vpn एप्लीकेशन में कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक Fast सर्वर भी का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, Fast सर्वर नीचे वाले ऑप्शन पे, और यहाँ पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे Fast सर्वर और एरो का निशान देखने को मिल जाएगा। जैसे क्लिक करोगे दोस्तों सर्वर लिस्ट ओपन हो जाएगी। तो क्लिक करते हैं और आपको दिखाते हैं सर्वर लिस्ट। और सर्वर लिस्ट में आपको किसी भी कंट्री का सर्वर जो है सेलेक्ट कर लेना है अपने डाटा से कनेक्ट करने के लिए। तो यहाँ पे सेलेक्ट लोकेशन है दोस्तों, यूएस कंट्री का सर्वर जो है शो कर रहा है, तो मैं यहाँ पे यूएस कंट्री का सर्वर सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो एक आपको कनेक्टिंग रिक्वेस्ट आएगी। किसी भी कंट्री का सर्वर आप सेलेक्ट करोगे तो कनेक्टिंग रिक्वेस्ट आएगी, ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कनेक्टिंग रिक्वेस्ट आएगी दोस्तों तो ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कुछ सेकंड का वेट कर लेना है। कुछ सेकंड में ये कनेक्ट सक्सेसफुल हो जाएगा। आपका जो डाटा है उस यूएस कंट्री के डाटा से या अदर कंट्री के डाटा से कनेक्ट हो जाएगा। डाउनलोड अपलोड डाटा स्पीड भी आपको देखने को मिल जाएगी। दोस्तों क्या फ़ायदे हैं कनेक्ट करने से? दोस्तों किसी अदर कंट्री का डाटा आप कनेक्ट करते हो तो क्या फ़ायदे हैं, जैसे कि आप किसी भी वेबसाइट को चला सकते हो, कोई भी एप्लीकेशन यूज कर सकते हो, कोई भी वीडियो चला सकते हो, कोई भी एप्लीकेशन बूस्टिंग कर सकते हो, गेमिंग एप्लीकेशन बूस्टिंग कर सकते हो। और आपका फ़ोन हैंग कर रहा है तो अदर कंट्री का डाटा यूज करोगे तो वो भी हैंग करना बंद कर दे कर देगा। थ्री डॉट पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन का अबाउट अपडेट फ्यूचर जो है चेकआउट कर सकते हो। एंड दोस्तों यूज कर सकते हो, काफ़ी फ़ायदे उठा सकते हो इस Simple Vpn एप्लीकेशन को यूज करने के बाद। और यूज करने के बाद वन क्लिक करके इसको स्टॉप भी कर सकते हो, यूज करने के बाद इसको डिस्कनेक्ट भी कर सकते हो। काफ़ी फ़ायदे हैं दोस्तों इस एप्लीकेशन को यूज करने के बाद। और कुछ इस प्रकार से डिस्कनेक्ट होते देख सकते हो। जय हिंद, जय भारत, वंदेमातरम।